हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहाँ पर करने जा रहे हैं फिर से gk और gs पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे वो सारे इंपॉर्टेंट सवाल जो आपके ssc MT यहाँ पे CGL के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। लेकिन स्टार्ट करने से पहले सभी लोगों को भर भर के गुड आफ्टरनून। एक बार फटाफट से सभी लोग क्या करेंगे, जल्दी जल्दी से शेयर कर देंगे सो that कि सभी लोग यहाँ पर जुड़ सकें और हम इसको स्टार्ट कर सकें। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ, और आज का मोटिवेशनल कोट आपके सामने ये रहा। महानता कभी ना गिरने में नहीं दोस्तों, बल्कि हर बार गिरकर उठ जाने में है। अगर दोस्तों आपको हार की प्राप्ति हुई थी, इसका मतलब नहीं है कि हर बार हार मिलेगा, सिर्फ आपको क्या करना है, अब इस बार उठ खड़े होना है और फाइट करना है अपने मंजिल के लिए। ठीक है, और इसलिए हम लोग डेली मिलते हैं, मंडे टू फ्राइडे मिलते हैं। ठीक है, दोपहर को दो बजे से तीन बजे, जहां पर हम लोग करते हैं gk gs के सवाल फॉर ssc CGL। ठीक है, तो यहां पर आप मेरे साथ डेली जुड़ सकते हो मंडे टू फ्राइडे। चलिए इसी के साथ हम लोग इस सेशन की शुरुआत करेंगे और सभी लोग क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे अगर मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। और भाई साहब पूछ रहे हैं आर यू गाइज रेडी, अगर रेडी हैं तो हम लोग बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। तो यहाँ पे यस यस आ चुका है और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे पूछा जा रहा है in which year did battle of Plassey take place. ठीक है, पलासी का जो युद्ध हुआ था वो किस वर्ष में हुआ था? क्या वो 1761 में हुआ था, 1758 में, 1757 में और 1760 में? कब हुआ था? संतावन संतावन कह रहे हैं यहाँ पे, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने लोग 1757 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसके किसके बीच में हुआ था? तो ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, किसके बीच में? ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और किसके बीच में हुआ था? सिराज सिराज उद्दौला के बीच में हुआ था। किसके बीच में? सिराज उद्दौला। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना, वर्सेस सिराज उद्दौला। ठीक है, जो कि कहाँ का नवाब था? नवाब ऑफ बंगाल। ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ब्रिटिश की तरफ से किसने लीड किया था पलासी के युद्ध में? तो रॉबर्ट क्लाइव ने लीड किया था। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है, ssc CHSL में। ठीक है, रॉबर्ट क्लाइव ने लीड किया था, ये याद रखिएगा। 1761 में एक दोस्तों लड़ाई हुई थी, उस लड़ाई को हम लोग क्या कहते हैं? थर्ड बैटल ऑफ पानीपत कहते हैं। क्या? थर्ड बैटल ऑफ पानीपत जो हुआ था 1761 में हुआ था। ठीक है, किसके किसके बीच में हुआ था? अफगान और मराठों के बीच में हुआ था। ठीक है, 1760 में आपको याद होगा वांडीवाश हुआ था, बैटल ऑफ वांडीवाश हुआ था। ठीक है, वांडीवाश का जो है लड़ाई जो हुई थी वो कब हुई थी? 1760 में हुई थी। ये भी आपको ध्यान रखना है, पूछ लिया जाता है कई बार। ठीक है दोस्तों, 1764 में एक लड़ाई हुई थी और उसको हम लोग कहते हैं बैटल ऑफ बक्सर। ठीक है, क्या कहते हैं? बैटल ऑफ बक्सर कहते हैं, ये याद रखिएगा। ठीक है, 1764 में। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं।
अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। यहां पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है, India amended apple import policy in May 2023, which of the following countries is being excluded from the policy? Bharat ने मई 2023 में सेब आयात नीति में संशोधन किया, निम्नलिखित में से किस देश की नीति से बाहर जो है रखा गया है? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर भूटान, भूटान, बाकी लोग क्या कह रहे हैं? बहुत बढ़िया, जितने लोग भूटान कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या होगा? भूटान होगा, ठीक है। क्या होगा? भूटान यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर टू जो है यहां पे करेक्ट आंसर होगा। अब दोस्तों अगर हम भूटान की बात करें, भूटान की कैपिटल क्या है? थिम्पू है। क्या है? थिम्पू है, राइट। थिम्पू से पहले इसकी कैपिटल क्या थी? पुनाखा थी। ये आपके एग्जाम में ssc cgl में पूछा गया था, जो दिसंबर में एग्जाम हुए थे। थिम्पू से पहले इसकी कैपिटल क्या थी? पुनाखा थी, ठीक है। यहाँ की अगर हम करेंसी की बात करें, करेंसी कौन सी है? तो करेंसी याद रखिएगा नगुलतरम। कौन सी है? नगुलतरम जो है यहाँ की करेंसी है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ के पार्लियामेंट को क्या कहते हैं? पार्लियामेंट को, ठीक है, इधर के पार्लियामेंट को कहा जाता है सोगुडु। क्या कहते हैं? सोगुडु कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर हम बात करें यहाँ के प्राइम मिनिस्टर पीएम कौन है, तो लोतय शेरिंग है। कौन है? लोतय शेरिंग जो है यहाँ के पीएम है, ये आपको ध्यान रखना है। नाम क्या है? लोतय शेरिंग, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे पूछा जा रहा है who among the following is the first sport person to receive Bharat Ratna. Bharat Ratna प्राप्त करने वाले प्रथम खिलाड़ी कौन थे? क्या वो सचिन तेंदुलकर जी थे, ध्यानचंद जी थे, मिल्खा जी थे या फिर कपिल देव जी थे? कौन थे दोस्तों? यहां पे कह रहे सर सचिन तेंदुलकर होने चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा? जितने लोग सचिन तेंदुलकर सचिन तेंदुलकर जी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सचिन तेंदुलकर जी करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे सचिन तेंदुलकर जी को दोस्तों भारत रत्न कब मिला था? 2014 में मिला था, ठीक है, 2014 में। भारत रत्न की अगर हम बात करें तो Bharat Ratna highest civilian honour है, ठीक है। भारत रत्न जो है ये दोस्तों सबसे उच्च जो है दोस्तों अवार्ड है हमारे यहाँ का, ठीक है। और ये कब शुरुआत हुई थी इसकी? उन्नीस सौ चौवन में, 1954 में। तीन व्यक्तियों को दिया गया था 1954 में, किसको किसको? सीवी रमन जी को दिया गया था, ठीक है। उसके बाद बात करें सी राजा गोपालचारी को दिया गया था, किसको? सी राजा गोपालचारी जी को दिया गया था, ठीक है। और सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को दिया गया था, सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को दिया गया था, ये आपको ध्यान रखना है। और तीनों व्यक्तियों का जन्म जो है वो कहां पर हुआ था? तमिलनाडु में हुआ था। ये सवाल आपके दोस्तों कौन बनेगा करोड़पति में भी पूछा गया था, है ना। चलिए कोई नहीं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं जवाहरलाल नेहरू जी को कब दिया गया था? 1955 में दिया गया था, ठीक है, याद रखिएगा। राजेंद्र प्रसाद जी को कब दिया गया था? तो राजेंद्र प्रसाद जी को दिया गया था राजेंद्र प्रसाद जी को 1962 में, ठीक है। इंदिरा गांधी जी को कब दिया गया था? इंदिरा गांधी को, ठीक है, इंदिरा गांधी जी को दिया गया था 1971 में। कब दिया गया था? 1971 में दिया गया था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। प्रणब मुखर्जी जी को कब दिया गया? 2019 में। प्रणब मुखर्जी जी की अगर हम बात करते हैं, प्रणब मुखर्जी जी को कब दिया गया? नाइनटीन सॉरी 2019 में, ठीक है, कब दिया गया? 2019, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को I guess ये क्वेश्चन दिख रहा है या नहीं दिख रहा है, I guess मैं यहाँ पे आपको बोल के दिखा बोल, बोल दिखा नहीं दूंगा, बोल के बता देता हूं, ठीक है। चलिए, what is the chronological sequence, आपको क्रोनोलॉजिकल सीक्वेंस में जमाना है, कुछ आपको यहाँ पर दिए गए हैं, जैसे कि दिया गया है फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, दूसरा दिया गया है वियतनाम वॉर, फिर दिया है फ्रेंच रेवोल्यूशन, फिर दिया है फर्स्ट गल्फ ऑफ वॉर, फिर दिया है वर्ल्ड वॉर वन, ठीक है। आपको क्रोनोलॉजिकली जमाना है इसको कि पहले कौन सा था और बाद में कौन सा आया, ठीक है। One five three two four, three one five four two, three one four five two और one three five two four. Correct answer क्या होगा? यहां पे कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा? तो जितने लोग यहां पे डी ऑप्शन डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, हम लोग यहां पे बात करते हैं सबसे पहले यहां पे आ, फर्स्ट बैटल ऑफ जो पानीपत हुई थी वो कब हुआ था? 1526 में हुआ था, ठीक है। तो 1526 में हुआ था, ये याद रखिएगा, ठीक है। यहां पर अगर हम बात करते हैं फ्रेंच रेवोल्यूशन कब हुई थी? ये हुई थी 1789 में, ठीक है। वियतनाम वॉर कब हुआ था? 1955 से 1975 में चला था, ठीक है। वर्ल्ड वॉर वन कब हुआ था? ये 1900, अगर हम बात करें 13 से लेके 1919 तक चला था, 1914 से लेके 1919 तक चला था ये, ठीक है। अब फर्स्ट गल्फ ऑफ वॉर जो है वो कब से कब तक चली थी? ये 1990 के समय में चली थी, 1990 के समय में चली थी ये, है ना। तो सबसे पहले कौन सा आएगा इनमें? सबसे पहले आएगा यहां पे 1526, मतलब फर्स्ट बैटल ऑफ जो है पानीपत का आएगा, तो ये पहले आना चाहिए, वन नंबर सबसे पहले आना चाहिए, तो ऑप्शन नंबर फोर में है और वन में है, बाकी में नहीं है, एलिमिनेट कर दो, ठीक है। फिर उसके बाद कौन आएगा? 1789 आएगा, तो 1789 मतलब थ्री आना चाहिए, तो वन के बाद थ्री देखिए कहां पर है, ऑप्शन नंबर फोर में है, वन में नहीं है, इसको एलिमिनेट मारिए, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा यहां पे, याद रखेगा। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आप सभी को बताना चाहूंगा, ये डेली क्लास होती है मंडे टू फ्राइडे दोपहर को दो से तीन बजे होती है, तो आप यहां पर जुड़ सकते हो क्लास में, और सुपर कोचिंग में भी आप जुड़ सकते हो, जहां पर आपको 40 से ज्यादा दोस्तों कोर्सेज मिलते हैं बाय बेस्ट टीचर, 1500 से ज्यादा आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं जहां पर आप अपने डाउट को क्लियर कर सकते हो, 20 से ज्यादा स्टडी नोट्स जहां पर आप क्या कर सकते हैं, रिवीजन कर सकते हैं, और तीन जो है मॉक टेस्ट है जिससे आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। और कोर्स अवेल करते वक्त आप मेरा कूपन कोड यूज कर सकते हैं Gaurav M, G A U R A V M. जैसे आप इसको यूज करोगे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है और आप अपनी तैयारी भी कर पाते हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Gokul award. Gokul award is related to dash. Gokul जो पुरस्कार है वो किससे संबंधित है? क्या boosting agricultural production, by promoting cooperative milk production, by promoting sports, या फिर प्रमोटिंग हॉर्टिकल्चर? किससे संबंधित है दोस्तों गोकुल अवार्ड? यहां पर कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? चले जितने लोग यहां पर ऑप्शन नंबर बी बी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, करेक्ट आंसर होगा by promoting milk, sorry by promoting cooperative in milk production. आपको याद होगा मिल्क की उत्पादन के लिए एक दोस्तों क्रांति शुरू की गई थी, ठीक है, दूध के उत्पादन के लिए, और उस क्रांति का नाम था व्हाइट रेवोल्यूशन। क्या था? व्हाइट रेवोल्यूशन कहते हैं। और व्हाइट रेवोल्यूशन की शुरुआत कब हुई थी? तो ये हुआ था 1970 के समय में, ठीक है, 1970 के समय में। और फादर ऑफ व्हाइट रेवोल्यूशन कौन कहलाते हैं? कई बार पूछा जाता है कि जनक जो है सफेद क्रांति के कौन थे, तो थे वर्गीस कुरियन। कौन? वर्गीस कुरियन उनका नाम था, ये आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए विश्व में सबसे ज्यादा जो है दूध उत्पादन कौन सा देश करता है, तो इंडिया करता है, ठीक है, इंडिया नंबर वन पर है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। कितना परसेंट? तो विश्व का 24% जो उत्पादन है दूध का वो कहां पर होता है? भारत में होता है, ठीक है। चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, Which of the following is not a function of the Reserve Bank of India? आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय रिजर्व बैंक का एक कार्य नहीं है। It manages the fiscal policy of Indian economy, it is the bankers to bank, it regulates and monitors the financial uh, system of the country, it has to ensure prices stability while keeping in the mind the objective of growth. जल्दी से बताइए। यहां पे कुछ लोग सी कह रहे हैं, कुछ लोग ए कह रहे हैं, यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। क्यों? क्योंकि दोस्तों मॉनेटरी पॉलिसी को हैंडल करता है आरबीआई, ना कि फिस्कल पॉलिसी को। फिस्कल पॉलिसी जो है फाइनेंस डिपार्टमेंट करेगी, ठीक है, ये याद रखेगा। आरबीआई की अगर मैं बात करता हूं तो आरबीआई जो है ये एक सेंट्रल बैंक है जिसको बैंकर्स बैंक कहते हैं, इसलिए स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू जो है करेक्ट है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। आरबीआई की स्थापना हुई थी रेगुलेटिंग एक्ट 1934 के तहत, ठीक है, इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1935 में, ठीक है, कहां पे किया गया था? कोलकाता में, ठीक है, कोलकाता याद रखिएगा। फिर उसके बाद इसको जो है ट्रांसफर किया गया 1937 में, कहां पे? मुंबई में। कहां पे किया गया? मुंबई में किया गया। और फिर उसके बाद 1949 में जो है नेशनलाइज किया गया, मतलब राष्ट्रीयकरण किया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है, नेशनलाइजेशन हुआ इसका। और किसने रिकमेंड किया था? तो यंग हिल्टन कमेटी ने रिकमेंड किया था। किस कमेटी ने? यंग हिल्टन कमेटी ने रिकमेंड किया था, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, The tomb of which of the following person is located outside India? निम्नलिखित में से किस व्यक्ति का मकबरा भारत के बाहर स्थित है? क्या वो हुमायूं का है, जनंदर शाह का है, जहांगीर का है या फिर औरंगजेब का है? किसका है दोस्तों, जल्दी से बताइए। यहां पे ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं, यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यहां पे कह रहे सर जहांगीर होना चाहिए, ओके ठीक है। चले, जितने लोग यहाँ पे जहांगीर जहांगीर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा जहांगीर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, जहांगीर का मकबरा है कहाँ पे, ये आप लोग सभी लोग बताइए। जहांगीर का मकबरा है कहाँ पे? बाहर तो सभी लोगों ने कह दिया, लेकिन है कहाँ पे, फटाफट बताइए। यहां पे कह रहे हैं सर होना चाहिए काबुल होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे हैं सर लाहौर। तो दोस्तों लाहौर जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर है, ठीक है, लाहौर करेक्ट आंसर है। हुमायूं का तो दिल्ली में है, कहां पर है? दिल्ली में है, और वहीं पे जनंदर शाह का भी है, ठीक है, हुमायूं टॉम में, ये भी आपको ध्यान रखना है। और औरंगजेब का जो है वो कहां पर है, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि औरंगजेब का मकबरा कहां पर है, ठीक है। जहांगीर की अगर हम बात करें तो इसके पिता कौन थे, फादर कौन थे? अकबर थे। कौन थे? अकबर थे। और इनका पुत्र कौन था, सन कौन था? शाहजहां। कौन था दोस्तों पुत्र? शाहजहां। और जो है जहांगीर किस नाम से जाने जाते थे? तो ये सलीम के नाम से जाने जाते थे, शेख सलीम इनको कहते थे इनके पिता, ठीक है। और इनकी जो है वाइफ का नाम क्या है? नूर जहां, ठीक है। लेकिन नूर जहां का रियल नेम नूर जहां नहीं था, उनका रियल नेम था क्या, जल्दी से बताइए, दिलरस बानो बेगम था या फिर कुछ और ही था? तो इनका रियल नेम जो था वो था मेहरू निशा। क्या था? मेहरू निशा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बात करें अगले क्वेश्चन पे, अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, ठीक है। यहां पे दोस्तों which of the following soil is found on the maximum area in India? Bharat के सर्वाधिक जो क्षेत्रफल है उन पर निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी जो है पाई जाती है? ब्लैक सॉइल, एलुवियल, लेटराइट या फिर रेड सॉइल? जल्दी से बताइए। यहां पे एलुवियल, एलुवियल जितने लोग एलुवियल कह रहे हैं जलोढ़ मिट्टी, उनका बिल्कुल करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होगा। देखिए सॉइल की अगर मैं बात करता हूं तो सॉइल के अध्ययन को, स्टडी को क्या कहा जाता है? तो पेडोलॉजी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पेडोलॉजी कहते हैं, ठीक है। भारत में सबसे ज्यादा कौन सी मिलती है? जलोढ़ मिट्टी मिलती है। जो न्यू एलुवियल होती है, मतलब जो नई जलोढ़ होती है, उसको हम लोग खद्दर कहते हैं। क्या कहते हैं? खद्दर कहते हैं। और ये बहुत ही ज्यादा फर्टाइल होती है, ये आपको नॉर्दर्न प्लेन में देखने को मिलेगा, ठीक है। और जो पुरानी हो जाती है उसको हम लोग क्या कहते हैं? भंगर कहते हैं, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अच्छा, ब्लैक सॉइल भी बहुत ही ज्यादा उपजाऊ होती है, इसको रेगुर सॉइल कहा जाता है, ब्लैक सॉइल को रेगुर सॉइल, ठीक है, या फिर सेल्फ प्लोड सॉइल भी कहते हैं, मतलब खुद से जुती हुई मिट्टी भी कही जाती है। ये कहां पे देखने को मिलेगा? तो ये आपको महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात और दक्कन पठार वाले एरिया में आपको ये देखने को मिलता है, ठीक है। सबसे ज्यादा उपज किसकी होती है इसमें? कॉटन की होती है, मतलब कपास जिसको कहा जाता है हिंदी में, उसकी उपज। और कपास सबसे ज्यादा कहां पर होता है? गुजरात में होता है। लेटराइट सॉइल जो है इसमें दोस्तों आप लोग देखोगे टी की उत्पत्ति, ठीक है, उत्पादन होता है, कॉफी का होता है और किसका होता है? टी कॉफी का। और दोस्तों इसका जो हेल्प लिया जाता है ब्रिक्स बनाने में, ईंट बनाने में इसकी दोस्तों क्या ली जाती है? हेल्प ली जाती है। केशु नट, काजू इसी में होता है, ठीक है, केशु नट। और ये सबसे ज्यादा कहां पर है मिट्टी? ये आंध्र प्रदेश वाले एरिया में, ठीक है, आंध्र प्रदेश तेलंगाना वाले एरिया। रेड सॉइल रेड क्यों है? क्योंकि इसमें आयरन की मात्रा होती है, इसलिए ये रेड है, ये याद रखेगा। चले आगे, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Who among the following will be the new CEO of Tata Consultancy Service? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन जो है टाटा कंसल्टेंसी सर्विस के जो है नए सीईओ होंगे? क्या वो के कीर्तिवसन या फिर हेन शुमाशर या फिर के सत्यनारायण राजू या एम वी सुचिंद्र कुमार? कौन है? यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर बी। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे? चले, जितने लोग यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन वन कह रहे हैं के कीर्ति जो है यहाँ पे कह रहे हैं के कीर्ति वसन, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, बहुत बढ़िया, यहाँ पे हो जाएंगे के कीर्ति वसन। अच्छा, हेन शुमाशर किसके सीईओ है? तो ये सीईओ ऑफ यूनिलीवर, किसके थे? यूनिलीवर के, ठीक है, ये याद रखिएगा, ठीक है, आपसे पूछा जा सकता है। के सत्यनारायण किसके थे? तो ये केनरा बैंक के सीईओ हैं। किसके? केनरा बैंक के, ये भी न्यूज में थे, ठीक है, केनरा बैंक के ये जो है सीईओ और एमडी हैं, ठीक है, एमडी और सीईओ हैं, ये भी याद रखिएगा, ठीक है, केनरा बैंक के। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हाल ही में ट्विटर की जो है वो कौन सीईओ बनाई गई है, तो लिंडा, ठीक है, लिंडा को बनाया गया है, ठीक है। यूट्यूब किसको बनाया है दोस्तों? यूट्यूब का सीईओ किसे बनाया गया है? तो नील मोहन जी को बनाया गया है। किसको? नील मोहन जी को यूट्यूब का सीईओ बनाया गया है। तो ये करंट में थे, इनको याद रखेगा, ठीक है। चले आगे की तरफ, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे क्वेश्चन पूछा गया, who is the author of the book made in India 75 year business and enterprise, ठीक है, made in India 75 years of business and enterprise नामक पुस्तक के लेखक कौन है? बीवीआर सुब्रमण्यम, सुमन बेरी, अमिताभ कांत और नरेंद्र मोदी। कौन है? अमिताभ कांत कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएंगे? जितने लोग अमिताभ कांत अमिताभ कांत कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाए। क्या हो दोस्तों यहाँ पे? अमिताभ कांत, ठीक है। अच्छा, बीवीआर सुब्रमण्यम कौन है? ये अभी दोस्तों सीईओ हैं, किसके? नीति आयोग के। किसके हैं? नीति आयोग के ये सीईओ हैं, ये आपको ध्यान रखना है। सुमन बेरी कौन है? ये चेयरपर्सन है, सॉरी वाइस चेयरमैन है। क्या है ये? वाइस चेयरमैन नीति आयोग के हैं, ठीक है। और नरेंद्र मोदी जी जो हैं ये चेयरमैन हैं किसके? नीति आयोग के, ये भी आपको ध्यान रखना है।
अभी दोस्तों लेटेस्ट अगर हम बुक की बात करते हैं जो 2023 में रिलीज हुई है, तो उसमें दोस्तों सबसे ऊपर नाम लिख लीजिए विक्ट्री सिटी। विक्ट्री सिटी किसकी नोवेल है? ये उपन्यास है, सलमान रुश्दी की है। किसकी है? सलमान रुश्दी की है, ये याद रखिएगा। इसके अलावा बिपिन, कौन? Bipin man behind uniform, the man behind uniform जो है ये किसकी है? मैन बिहाइंड यूनिफॉर्म यह है रचना रावत जी की। किसकी है? रचना रावत जी की है, ये आपको ध्यान रखना है। और अभी दोस्तों life in design, life in design जो है ये किसकी है? तो ये ध्यान रखिएगा गौरी खान की है। किसकी है? गौरी खान जी की है, ठीक है, ये याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। अगले सवाल बढ़ते हैं। 320 लोग लगभग लाइव हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए 350 के ऊपर लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Who among the following is not, not related to Chipko movement? ठीक है, निम्नलिखित में से किसका संबंध जो है चिपको आंदोलन से नहीं है? क्या वो गौरा देवी हैं, चंडी प्रसाद भट्ट हैं, बासवानंद नौटियाल हैं या फिर विद्यावती धोबाल हैं? कौन है? यहां पे कह रहे सर गौरी देवी, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? तो दोस्तों गौरी देवी जो लोग कह रहे हैं उनका तो गलत आंसर हो जाएगा। हाँ जी, जितने लोग ऑप्शन नंबर डी कह रहे हैं, डी, ठीक है, उनका करेक्ट होगा। विद्यावती डोभाल जो है ये दोस्तों संबंधित नहीं थे चिपको मूवमेंट से, बाकी सारे लोग हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। Which of the following dances is Guru Bipin Singh associated with? निम्नलिखित में से किस नृत्य का संबंध जो है गुरु बिपिन सिंह से है? क्या वो भरतनाट्यम है, उड़ीसी है, मणिपुर है या फिर कथक है? जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर मणिपुरी होना चाहिए डांस, ओके ठीक है। जितने लोग यहाँ पे मणिपुरी मणिपुरी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं यहाँ पे मणिपुरी डांस और कौन है, तो उनका नाम याद रखिएगा। जैसे कि आप लोगों से पूछा गया था झावेरी सिस्टर, कौन? झावेरी सिस्टर, उनका भी नाम आपको ध्यान रखना है। भरत, अच्छा यहाँ पे जो है ये कहाँ पे परफॉर्म होता है? ये मणिपुर में किया जाता है। कहाँ पे? मणिपुर में, ठीक है। भरतनाट्यम कहाँ पे किया जाता है? तमिलनाडु में। इसके फेमस डांसर जो हैं वो कौन है? रुक्मणी देवी अरुंदले। कौन है? रुक्मणी देवी अरुंदले हैं, ठीक है। यामिनी कृष्णमूर्ति हैं, कौन है? यामिनी कृष्णमूर्ति हैं, ठीक है, इनका नाम ध्यान रखिएगा। उसके अलावा अगर हम बात करें तो टी बाला सरस्वती जी है, कौन है? टी बाला सरस्वती जी है, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम बात करें तो सोनल मानसिंह जी का नाम, किसका? सोनल मानसिंह जी का नाम याद रखिएगा, पूछ लिया जाता है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं उड़ीसी डांस, उड़ीसी डांस में माधवी मुडगल जी का नाम ध्यान रखिएगा, माधवी मुडगल जी, ठीक है। इनके अलावा केलूचरण मोहपात्रा। कौन? केलूचरण मोहपात्रा जी का नाम ध्यान रखिएगा, मोहपात्रा, ठीक है। कथक में बिरजू महाराज जी का नाम ध्यान रखिएगा, लच्छू महाराज जी का, कौन? लच्छू महाराज, शंभू महाराज, ठीक है, ये पूछे जा चुके हैं। सितारा देवी अभी पूछी गई थी ssc एमटीएस में, सितारा देवी और दमयंती जोशी, ये सारे के सारे जो है ये परफॉर्मर हैं। कौन से? ये सारे के सारे जो है कथक परफॉर्मर है, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे, चलिए अगले सवाल पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Which of the following is not a power of the Election Commission of India? निम्नलिखित में से कौन सा जो है भारत के चुनाव आयोग की शक्ति नहीं है? इट इज कंटिन्यूस, यहाँ पे constitutionally independent body, it is a permanent organisation, it holds election of Gram Sabha directly, it hold Lok Sabha, Rajya Sabha and state election. जल्दी से बताइए। सी ऑप्शन, सी ऑप्शन, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन हो जाएगा। क्यों सी ऑप्शन हो जाएगा? क्योंकि दोस्तों ग्राम सभा का जो चुनाव होता है वो इलेक्शन कमीशन नहीं कराती है, वो कौन कराती है? वो कराती है स्टेट इलेक्शन कमीशन। कौन कराती है? स्टेट इलेक्शन कमीशन कराती है, ये आपको ध्यान रखना है। इलेक्शन कमीशन कौन से अनुच्छेद में मेंशन है भारतीय संविधान में? तो अनुच्छेद 324 में, 324 में है। ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, मतलब संवैधानिक निकाय है, क्योंकि ये हमारे संविधान में मेंशन है, इसलिए एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। इसका गठन कब हुआ था? 1950 में हुआ था, ठीक है। पहले जो है इलेक्शन कमिश्नर कौन बने थे? तो सुकुमार बने थे दोस्तों, याद रखिएगा, सुकुमार सेन जी जो थे वो पहले इलेक्शन कमिश्नर थे, याद रखना है। चले अगले क्वेश्चन पे, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, The idea of liberty, equality and fraternity in the preamble are taken from which constitution? गण, यहाँ पे गणतांत्रिक और प्रस्तावना और स्वतंत्रता, समता, बंध, जो है बंधुता के आदर्श के सिद्धांत किस देश से लिए गए हैं? क्या ये सोवियत कॉन्स्टिट्यूशन से लिए गए हैं, फ्रेंच कॉन्स्टिट्यूशन से, साउथ अफ्रीका से या फिर जापानीज कॉन्स्टिट्यूशन से? कहां से लिए गए हैं? यहाँ पे कह रहे सर फ्रांस से लिए गए हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे? चले जितने लोग यहां पर फ्रांस फ्रांस कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहां क्या हो जाएगा? यहां पे हो जाएगा फ्रांस। अच्छा, यहां पे अगर हम बात करें सोवियत की बात करें, मतलब यूएसएसआर, यहां से क्या लिया गया है? फंडामेंटल ड्यूटी क्या ली गई है? मौलिक कर्तव्य लिए गए हैं, फंडामेंटल ड्यूटी लिए गए हैं, और पंचवर्षीय योजना मतलब 5 ईयर प्लान यहीं से लिया गया है। साउथ अफ्रीका से अगर हम बात करें तो अमेंडमेंट मतलब संशोधन जो है वो यहीं से लिया गया है अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन से, ठीक है। और अगर हम जापान की बात करें तो प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ, ठीक है, प्रोसीजर एस्टेब्लिश्ड बाय लॉ जो है वो कहां से लिया गया है? जापान से लिया गया है, ये याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़े। अगला सवाल, अगला सवाल, which disease is caused by the deficiency of vitamin A? Vitamin A की कमी से दोस्तों कौन सी बीमारी होती है? Berry berry, scurvy, night blindness और रिकेट्स, ठीक है। B A D C, which option is correct?
वेरी गुड, यहाँ पे आ, अमीषा, मिथिलेश, डिसेंट, वैभव, लोबजैंग, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number four which is C. C क्या है? नाइट ब्लाइंडनेस, मतलब रतौंधी, राइट, रतौंधी यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। विटामिन ए का केमिकल नेम क्या है? विटामिन ए का केमिकल नेम है रेटिनॉल। क्या है? रेटिनॉल, है ना। बेरी बेरी किसकी कमी से होता है? ये विटामिन बी की कमी से होता है। किसकी? विटामिन बी की कमी से। विटामिन बी को केमिकली नेम क्या दिया गया है? थायमिन। क्या दिया गया है? थायमिन, ठीक है। स्कर्वी किसकी कमी से होता है? विटामिन सी की। इसको क्या नाम दिया गया है केमिकली? Ascorbic acid. क्या दिया गया है? Ascorbic acid. रिकेट किसकी कमी से होता है? ये विटामिन डी की कमी से होता है, और विटामिन डी को क्या कहा गया है? कैल्सीफेरॉल, ठीक है। तो ये इसके केमिकल नेम और उनसे दोस्तों होने वाली जो बीमारियां, कमी, उनकी कमी होने से बीमारियां जो है यहां पर मेंशन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए, PV Sindhu a badminton player is from dash state of India. जो पीवी सिंधु हैं वो भारत के डैश राज्य से एक बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। कहां से हैं वो? तमिलनाडु से हैं, आंध्र प्रदेश से हैं, केरला से हैं या फिर कर्नाटका से हैं? कहां से हैं ये? आंध्र प्रदेश कह रहे हैं, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए, जितने लोग यहां पर आंध्र प्रदेश आंध्र प्रदेश कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलें आगे, हाँ जी बहुत बढ़िया, यहां पर जाएंगे दोस्तों आंध्र प्रदेश, ठीक है। इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है, ठीक है। किससे सम्मानित किया गया है? पद्म भूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया है। इनको कब सम्मानित किया गया था? 2020 में किया गया था। इनको ध्यानचंद पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। किससे? ध्यानचंद पुरस्कार से सम्मानित किए गए हैं, ठीक है। ध्यानचंद पुरस्कार अगर हम बात करें कब दिया गया इनको? 2016 में दिया गया, 2016 में दिया गया था, ये याद रखिएगा, ठीक है। अगर मैं आंध्र प्रदेश की बात करता हूं तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? कैपिटल जो है विशाखापट्टनम है। अब दोस्तों अमरावती तो रही नहीं, तो विशाखापट्टनम है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं यहाँ के जो सीएम है, मुख्यमंत्री हैं, वो कौन है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी। कौन है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी हैं, ये भी याद रखिएगा, पूछा जा सकता है, ठीक है। अच्छा, अगर हम बात करते हैं यहाँ के गवर्नर कौन है, तो एस अब्दुल नाजीर हैं। कौन है? एस अब्दुल नाजीर जो हैं यहाँ के राज्यपाल हैं, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। The General Assembly, the Security Council and the Economic and the Social Council are the main organ of dash. महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक और सामाजिक परिषद डैश के मुख्य अंग है। किसके? यूनाइटेड नेशन के हैं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के हैं, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का और द यूरोपियन यूनियन. किसके हैं? यहां पे कह रहे सर यूएन के पार्ट हैं ये सारे के सारे, ओके।
चलिए, जितने लोग यूएन यूएन कह रहे हैं उनका बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये याद रखिए किसके पार्ट हैं, यूनाइटेड नेशन के पार्ट हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, where is the International Paralympic Committee headquarters? ठीक है, अंतरराष्ट्रीय पैरालंपिक जो समिति है उसका मुख्यालय कहां पर स्थित है? क्या वो जर्मनी में है, बुल्गारिया में है, स्पेन में है या फिर इंग्लैंड में है? जल्दी से बताइए। यहाँ पे राज पटेल कह रहे हैं सर बी ऑप्शन होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? जितने लोग बी कह रहे हैं उनका गलत आंसर होने वाला है, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? जर्मनी हो जाएगा। क्या होगा? Germany is the correct answer, ठीक है। आप लोगों से ऐसे पूछ लिया जाता है फुटबॉल का हेडक्वार्टर मतलब फीफा का हेडक्वार्टर कहां पर है? फीफा का तो ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। कहां पे है? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। ये आपको ध्यान रखना है, पूछा जाता है। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं, आप लोगों से पूछा जाता है, ठीक है, इसके बाद आईसीसी का हेडक्वार्टर पूछ लिया जाता है। आईसीसी का हेडक्वार्टर कहां पर है? दुबई में है। कहां पर है? दुबई। दुबई कहां पर है? यूएई में है, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में। इसका हेडक्वार्टर पूछ लिया जाता है, ठीक है। ऐसे दोस्तों आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है उनके हेडक्वार्टर्स पूछ लिए जाते हैं, तो उनको थोड़ा सा ध्यान रखना है। जैसे कि आपसे पूछ लिया जाएगा कि एफएओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो अब आपका आंसर करना पड़ेगा रोम इटली में है, ठीक है। फिर आपसे पूछेंगे वर्ल्ड बैंक या फिर आईएमएफ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, तब आप आंसर करेंगे वॉशिंगटन डीसी में। कहाँ पर है? वॉशिंगटन डीसी में है, ठीक है। एडीबी एशियन डेवलपमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तब आप आंसर करेंगे मनीला फिलीपीन में हेडक्वार्टर है। कहाँ पर है? मनीला फिलीपीन में हेडक्वार्टर है, ठीक है। इस तरीके से आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा दोस्तों, आपको मैच द फॉलोइंग दिया गया है, एक तरफ सी दी गई है, ठीक है, यहाँ पे सी दिया गया है, समुद्र दिया गया, और यहाँ पर आपको दिया गया है बॉर्डरिंग कंट्री, उससे कौन कौन सी कंट्रीज बॉर्डर लगती हैं, ठीक है। जैसे कि एगियन सी है, रेड सी है, बाल्टिक सी है, एरल सी है और नॉर्थ सी है। क्या यहाँ पर आपको कंट्री के नाम दिए गए हैं, ग्रीस, इथोपिया, स्वीडन, उज्बेकिस्तान और स्विट्जरलैंड। कौन सा यहाँ पे करेक्ट मैच हुआ है ये आपको बताना है, ठीक है। वन टू फोर करेक्ट है, वन थ्री फोर, टू और फाइव और वन टू थ्री फोर फाइव सारे करेक्ट हैं। यहाँ पे कह रहे हैं सर सारे करेक्ट हैं, कुछ लोग कह रहे हैं नहीं सर ए करेक्ट होना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे जितने लोग ए कह रहे हैं या फिर सारे कह रहे हैं उनके दोनों के दोनों ही गलत हो जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा वन थ्री फोर, ये करेक्ट आंसर है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल, What is the theme for World Red Cross Day 2023? विश्व रेड क्रॉस दिवस जो है वो 2023 की थीम क्या है? Unstoppable, everything we do comes from the heart, be humankind या फिर ऑल ऑफ the above. जल्दी से बताइए क्या है यहाँ पे। यहाँ पे कह रहे सर बी ऑप्शन होना चाहिए। ओके चलिए, जितने लोग यहाँ पर बी ऑप्शन बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? बी हो जाएगा, याद रखिएगा।
अच्छा, अगर आपसे ये, ये भी याद रखिएगा दोस्तों, अगर हम बात करें वर्ल्ड रेड क्रॉस डे जो है ये कब मनाया जाता है? 8 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 8 मई को मनाया जाता है। और वर्ल्ड रेड क्रॉस को जो है दोस्तों 3 बार नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। 3 टाइम्स नोबेल प्राइज इनको मिला है पीस का, ठीक है। और वो कब कब मिला है? तो 1917 में, 1944 में और 1963 में, 1963 में, ठीक है। तो ये भी याद रखेंगे, पूछा जा सकता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे बढ़े। चलिए, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड सम्राट, गोट, अनामिका, मणिकंत, मणिकांत, बहुत बढ़िया राहुल। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछा जा रहा है, ये तो अच्छा हाँ, what is the theme of the IWA World Water Congress and Exhibition 2022? IWA विश्व जल कांग्रेस और प्रदर्शनी 2022 का विषय क्या था? Water for smart liveable cities, water conservation, waste water या clean drinking water. Correct answer क्या होगा? यहां पर कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चले, जितने लोग ए कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? ए करेक्ट होगा। Water for smart liveable cities correct answer होगा। अगर हम बात करते हैं, देखिए आप लोगों से पूछा जाता है कि वाटर डे कब मनाया जाता है, ठीक है। वाटर डे याद रखिएगा 22 मार्च को। कब? 22 मार्च को मनाया जाता है, ठीक है। पृथ्वी दिवस मतलब अर्थ डे कब मनाया जाता है ये पूछा जाता है, तो पृथ्वी दिवस मनाया जाता है 22 अप्रैल को। कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है। फिर बायोलॉ यहाँ पर दोस्तों बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, ठीक है, जैव विविधता जिसको हम लोग कहते हैं, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी डे कब मनाया जाता है? तो 22 मई को मनाया जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों अगर हम बात करते हैं योगा डे, ठीक है, यो सॉरी यहाँ पे सबसे पहले याद रखेंगे एनवायरनमेंट डे। एनवायरनमेंट डे अभी हाल ही में मनाया गया, ठीक है, कल ही मनाया गया, तो वो कब मनाया जाता है? 5 जून को मनाया जाता है। कब? 5 जून को। फिर योगा डे कब मनाया जाता है ये पूछ लिया जाता है, तो योगा डे मनाया जाता है 21 जून को, ठीक है, 21 जून को, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डे हैं जो आपको याद रखना है, 21 जून, ठीक है। अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, in which of the following state of India the cultural festival Losar Losar celebrated, ठीक है। भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में जो सांस्कृतिक उत्सव लोसर जो है मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में, कर्नाटका में, गोवा में या फिर नागालैंड में? कहां पे मनाते हैं लोसर त्योहार? यहां पे कह रहे सर अरुणाचल प्रदेश होना चाहिए। ओके, बाकी लोग क्या कहेंगे? जितने लोग अरुणाचल प्रदेश अरुणाचल प्रदेश कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा कौन सा? अरुणाचल प्रदेश। अगर मैं बात करता हूं, अगर आपसे पूछा जाता लुसुंग फेस्टिवल, कौन सा लुसुंग फेस्टिवल अगर आपसे पूछ लेते, या फिर यहाँ पे नामसुंग फेस्टिवल पूछ लेते, तो ये कहां पर मनाया जाता है? ये मनाया जाता है सिक्किम में। कहां पे? सिक्किम में मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है, पूछ लिया जाता है, ठीक है। अगर आपसे पूछ लेते वांगला फेस्टिवल कहां पे मनाया जाता है, तो वांगला फेस्टिवल के लिए नाम क्या हो जाएगा? मेघालय हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मेघालय हो जाएगा।
खर्ची पूजा अगर पूछ लिया जाता कि खर्ची पूजा जो है ये कहाँ पर मनाया जाता है, तो ये आपके ऑलरेडी एग्जाम में पूछा जा चुका है, त्रिपुरा में मनाया जाता है, ठीक है। बोनालू फेस्टिवल, ठीक है, बोनालू फेस्टिवल कहाँ पे मनाया जाता है, तब आपका आंसर हो जाता तेलंगाना हो जाता, ठीक है, बोनालू फेस्टिवल। तो इस तरीके के फेस्टिवल आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलें आगे, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, Who presided over the second Indian National Congress session held at Calcutta in 1886? 1886 में कलकत्ता में आयोजित दूसरे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? डब्ल्यू सी बनर्जी जी ने, बदरुद्दीन तैयब जी ने, दादा भाई नारोजी जी ने और ए ओ हुमे ने। किसने किया था? यहाँ पे दादा भाई नारोजी, दादा भाई नारोजी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। दादा भाई नारोजी, इन्होंने 1886 में जो है कहाँ पे किया था? कलकत्ता सेशन, ठीक है, कोलकाता सेशन, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अगर हम बात करते हैं कि ए ओ हुमे ये कौन थे, ये फाउंडर थे, ठीक है, संस्थापक थे, जिन्होंने 1885 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का गठन किया था। डब्ल्यू सी बनर्जी कौन थे? ये दोस्तों इन्होंने प्रिसाइड किया था, पहली जो अध-, जो अधिवेशन हुआ था उसको प्रिसाइड किया था, अध्यक्षता की थी इन्होंने, और ये कहां पर हुआ था? बॉम्बे में हुआ था, ये भी आपको ध्यान रखना है। बदरुद्दीन तैयब जी जो थे ये पहले मुस्लिम थे, फर्स्ट मुस्लिम थे जिन्होंने 1887 में, 1887 में मद्रास सेशन किया था। क्या किया था? मद्रास अधिवेशन, हिंदी में कहेंगे, इंग्लिश में मद्रास सेशन, ठीक है। चले अगले क्वेश्चन पे। 388 लोग लाइव हैं, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हो 400 के ऊपर लेके चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, How many parts were originally there in the Indian Constitution? भारतीय संविधान में जो है मूल रूप से कितने जो है कुल कितने भाग थे? 18, 20, 22 और 24। जल्दी से बताइए। यहाँ पे 22 22 कह रहे हैं, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 22 हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। बाद में अभी अगर प्रेजेंट में पूछा जाए तो प्रेजेंट में कितने हैं, तब आपका आंसर क्या हो जाएगा? प्रेजेंट में 25 हैं। कितने हैं? 25 हैं, ठीक है। जैसे कि फोर ए ऐड हुआ था, ठीक है, नाइन ए ऐड हुआ था, ठीक है, नाइन बी ऐड हुआ था, क्या हुआ था? नाइन बी ऐड हुआ था, 14 क्या है दोस्तों, 14 ए ऐड हुआ था, ठीक है। इस तरीके से ऐड करके अगर आप देखोगे तो 4 ऐड हुए थे, ठीक है, 4 ऐड हुए। तो अब आपका सवाल उठेगा सर 12 में, सॉरी 22 में अगर मैं 4 ऐड करूंगा तो 26 हो जाएगा। 22 में ऑब्वियस सी बात है 4 ऐड करूंगा तो 26 हो जाएगा। लेकिन, लेकिन आपको याद होगा 7 जो था पार्ट भाग 7 जो है इसको डिलीट भी किया गया है, तो एक डिलीट किया गया था, 4 ऐड किए गए, तो टोटल 25 है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलें आगे, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, India's imports financial year 2023 rose by how much percent to the dollar 714 billion in financial year 2022? वित्त वर्ष 2023 में भारत का आयात वित्त वर्ष 2022 में कितना प्रतिशत बढ़कर 714 बिलियन जो है डॉलर हो गया है? 16 प्रतिशत, सोलह दशमलव पांच, सत्रह या फिर सत्रह दशमलव पांच, कितना है?
सोलह दशमलव पांच, सिक्सटीन, सिक्सटीन, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 16.5 is the correct answer, ये याद रखेगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके लिए ये रहा। आ, यहां पर आप लोगों से पूछा गया है which of the, ये दोस्तों क्वेश्चन दिख रहा है आपको, I guess नहीं दिख रहा होगा, इसको रहने देते हैं ना, ठीक है। चलिए कोई नहीं, अगला question, Who has become the first woman officer of Indian Air Force to receive a gallantry award? वीरता पुरस्कार प्राप्त करने वाली भारतीय वायुसेना की जो है पहली महिला अधिकारी कौन बनी है? क्या वो दीपिका मिश्रा बनी है, शैलजा धामी बनी है, अवनी चतुर्वेदी और गुंजन सक्सेना? कौन बनी है? यहां पे कह रहे सर होना चाहिए दीपिका मिश्रा, कुछ लोग कह रहे सर शैलजा होनी चाहिए, तो करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएंगे दोस्तों Deepika Mishra is the correct answer. जिन दोस्तों पहली महिला एयरफोर्स, इंडियन एयरफोर्स वो जो है वुमेन है जिनको गैलेंट्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है। अगर आपसे पूछा जाता फर्स्ट वुमेन जो कि लोको पायलट बनी, ठीक है, फर्स्ट वुमेन लोको पायलट अभी 2023 की ही न्यूज है, ठीक है, और वो कौन बनी थी? सुरेखा यादव जी बनी थी। कौन बनी थी? सुरेखा यादव जी बनी थी, ये आपको ध्यान रखना है, ये भी पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला सवाल आपके लिए, the Asiatic lion population largely resides in the protected park area of dash. एशियाई एशियाई शेरों की जो है अधिकांश आबादी डैश के संरक्षित उद्यान क्षेत्र में निवासी निवास करती है। कहां पर? Bhitarkanika national park, Gir national park, Balpakram national park और अनाईमुडी जो है सोला नेशनल पार्क। यहां पे कह रहे सर होना चाहिए गिर नेशनल पार्क, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? नेशनल पार्क को आप लोग गिरने को कह रहे हैं तो कैसे गिर जाएगा? ठीक है, जितने लोग यहां पर Gir national park, Gir national park कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। गिर नेशनल पार्क भारत का पहला नेशनल पार्क कब स्थापित हुआ था? 1936 में, ठीक है। कौन सा national park? Corbett national park हुआ था, ये याद रखिएगा, ठीक है। सबसे लास्ट में कौन सा हुआ? तो 2021 में हुआ। कौन सा? Raimona national park. Raimona national park कहां पर हुआ? तो याद रखिएगा कहां पर हुआ रायमोना नेशनल पार्क? असम में, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा सबसे बड़ा national park, largest national park, Bharat का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान, तो वो कौन सा है? हेमिस नेशनल पार्क है, और वो कहां पर है? लद्दाख में है, ठीक है। ये भी याद रखिएगा, ये भी पूछा जाता है। सबसे ज्यादा नेशनल पार्क जो है वो किस राज्य में है? ठीक है, किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में आपको 12 नेशनल पार्क देखने को मिलते हैं, ये भी याद रखिएगा। विश्व का एकमात्र तैरता हुआ नेशनल पार्क, मतलब फ्लोटिंग नेशनल पार्क जो है वो आपको कौन सा मिलेगा? तो मिलेगा कौन सा? Keibul Lamjao, Keibul Lamjao national park मिलेगा। और ये कहां पर मिलेगा? तो मणिपुर में मिलेगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क है, ये याद रखिएगा। कूनो नेशनल पार्क न्यूज में था, ठीक है। कौन सा? कूनो नेशनल पार्क न्यूज में था, क्योंकि यहां पर क्या लाए गए थे? टाइगर लाए गए थे। तो ये कहां पर है? तो ये नामीबिया से टाइगर लाए गए थे, अफ्रीका से टाइगर लाए गए थे, तो ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है।
अगर हम बात करें बांदीपुर नेशनल पार्क न्यूज में था, ठीक है, कौन सा? बांदीपुर नेशनल पार्क, ये कहां पर है? तो ये कर्नाटका में है क्या, ठीक है। और टोटल टाइगर की अगर हम बात करते हैं काउंट, तो हमने देखा था जो टोटल टाइगर का काउंट आया था लेटेस्ट रिपोर्ट में वो 3167 काउंट था, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे, चलिए अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, the ratio of bank's capital to its asset is known as. देखिए बैंक की जो पूंजी होती है उसका अनुपात उसकी संपत्ति के डैश के रूप जाना जाता है। Statutory liquidity ratio, cash reserve ratio, capital adequacy ratio या फिर डेट इक्विटी रेशियो। क्या कहते हैं इसको हम लोग? सीआरआर कह रहे हैं कई लोग, तो यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो होता है, ये आपको ध्यान रखना है। कैश रिजर्व रेशियो तो दोस्तों वो होता है जो अमाउंट रखवाया जाता है in the form of cash, इसको हम लोग कहते हैं कैश रिजर्व रेशियो, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगला question, Organism that lack a nuclear membrane are refer to as. वह जीव जिनमें केंद्रक झिल्ली की जो है अनुपस्थिति होती है उसे क्या कहा जाता है? यूकैरियोट्स कहते हैं, प्रोकैरियोट्स कहते हैं, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म या इनमें से कोई भी नहीं। फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे सर प्रोकैरियोटिक होना चाहिए, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रोकैरियोटिक, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा। सेल, देखिए सेल से क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में कई बार पूछा जाता है। सेल कोशिका कहते हैं ना, सेल को कोशिका कहते हैं या फिर क्या कहते हैं, जल्दी से बताइए। इसको कोशिका कहते हैं क्या हिंदी में? इसके अध्ययन को क्या कहते हैं? तो साइटोलॉजी। क्या कहते हैं? साइटोलॉजी कहते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। एग्जाम में क्या पूछा गया था सीजीएल में? सीजीएल में ये पूछा गया था कि सेल की खोज किस वर्ष में की गई थी, ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। हाँ जी बिल्कुल, सेल की खोज किस वर्ष में की गई थी? तो 1665 में की गई थी। और किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था, है ना, रॉबर्ट हुक ने किया था। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था, ईयर पूछा गया था, तो ईयर इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, which salt is used to remove the permanent hardness of water. दोस्तों जल की जो स्थायी कठोरता होती है उसको दूर करने के लिए किस लवण का आप उपयोग करेंगे? C A O C L two, N A H C O three, N A two C O three dot ten H two O, C A S O four dot two H two O. जल्दी से बताइए किसका इस्तेमाल करेंगे? सी ऑप्शन कह रहे हैं कुछ लोग, वन ऑप्शन कह रहे हैं, तो यहां पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये याद रखिए। देखिए ऑप्शन नंबर वन क्या है? यह है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। क्या है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है। इसी को हम लोग क्या कहते हैं? ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर यहां पे दिया है N A H C O three, इसको हम लोग कहते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट। क्या कहते हैं? सोडियम बाइकार्बोनेट, या इसी को हम लोग कहते हैं बेकिंग सोडा। क्या कहते हैं? बेकिंग सोडा भी कहते हैं इसी को, ठीक है। N A two C O three dot ten H two, इसको हम लोग क्या कहते हैं? सोडियम कार्बोनेट। क्या कहते हैं? सोडियम कार्बोनेट कहते हैं। और सोडियम कार्बोनेट का जो है दोस्तों इसको क्या कहा जाता है? वॉशिंग सोडा, धोवन का सोडा इसको कहते हैं, वॉशिंग सोडा, ठीक है। C S O four dot two H two O जो है ये क्या है? जिप्सम है। क्या है? जिप्सम है। अगर जिप्सम को आप थोड़ा सा गर्म कर दोगे, इसमें से डेढ़ जो है पानी उड़ जाए, ठीक है, मतलब C A S O four dot half H two बस बच जाए, टू एच टू है यहाँ पे हाफ एच टू अगर बच जाएगा तो ये हो जाएगा P O P, plaster of Paris कहलाएगा, ठीक है। चले आगे, चलिए आगे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पूछा जा रहा है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ठीक है, आपको यहां पे कुछ स्टेटमेंट दिए गए हैं with respect to source of energy, ठीक है, सोर्स ऑफ एनर्जी। जैसा पहला स्टेटमेंट क्या कह रहा है, कोल, नेचुरल गैस, फायरवुड और biogas are example of conventional source of energy, ठीक है। दूसरा क्या कह रहा है, wind, solar, tidal and nuclear energy are example of non conventional energy. बताइए इनमें से कौन सा कथन जो है वो सही है, ठीक है। Only one, only two, both one and two, या फिर नीदर वन नॉर टू, जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर बोथ होना चाहिए, मतलब फेवरेट ऑप्शन मिला नहीं कि बोथ लगा दिया, है ना। फटाफट बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। जितने लोग यहाँ पे बोथ कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है ना, ये खुद ही एक दूसरे को कंट्राडिक्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप देखोगे कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी, ये कन्वेंशनल नहीं है दोस्तों, जबकि नॉन कन्वेंशनल है, मतलब यहाँ पर स्टेटमेंट टू जो है ये करेक्ट है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ओनली टू। क्या हो जाएगा, ओनली टू करेक्ट आंसर होगा। आगे बात करें, चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर ये रहा। तेहरी डैम, कौन सा डैम? तेहरी बांध जो है वो हाईएस्ट डैम है इंडिया का, और वो कहां पर लोकेटेड है ये आपसे पूछा गया है। तेहरी बांध भारत का सबसे ऊंचा बांध है और ये किस नदी पर स्थित है? कमला रिवर पे, महानंदा रिवर पे, भागीरथी रिवर पे या फिर फागू रिवर पे, किस पे है? तो यहाँ पे क्या सर भागीरथी रिवर पे है, ओके। चलिए, और बाकी लोग क्या कहते हैं? जितने लोग यहाँ पर भागीरथी भागीरथी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए सवाल ये बनता है कि ये जो हाईएस्ट डैम है इसकी हाइट होगी, तो इसकी हाइट जो है ध्यान रखिएगा, इसकी हाइट जो है आपसे कई बार पूछी जाती है, तो याद रखेंगे वो कितनी है, 260.5 मीटर, 260.5 मीटर जो है इसकी हाइट है। और यही भागीरथी रिवर जब जब अलकनंदा रिवर से मिलती है तो वो कहां पर मिलती है? अलकनंदा रिवर से मिलती है, कहां पर? देवप्रयाग पे। कहां पे? देवप्रयाग पे। और यही नदी जब मिल जाती है तो देवप्रयाग पर, तो उसे क्या कहा, कहते हैं हम लोग? गंगा नदी कहते हैं। क्या कहते हैं? गंगा नदी कहते हैं, ये याद रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। The first major port commissioned in independent India in east coast was dash. स्वतंत्र भारत में कमीशन किया गया पूर्वी तट का जो है पहला प्रमुख बंदरगाह कहां था? कांडला पोर्ट था, ट्यूटिकोरिन पोर्ट था, विशाखापट्टनम पोर्ट था या फिर पारादीप पोर्ट था? कौन सा होगा?
यहां पे डी ऑप्शन, ओके। यहां पे पारादीप, पारादीप कह रहे, करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा पारादीप पोर्ट था, ठीक है। अब देखिए कांडला पोर्ट कहां पर है? यहां पे ईस्ट कोस्ट की बात कर रहा है, ठीक है। कांडला पोर्ट कहां पर है? गुजरात, गुजरात तो वेस्ट कोस्ट पर है, ठीक है। ट्यूटीकोरिन तमिलनाडु, ठीक है, तमिलनाडु। विशाखापट्टनम, ये दोस्तों विशाखापट्टनम कहां पर है? आंध्र प्रदेश में, और ये डीपेस्ट पोर्ट है, याद रखिएगा ये डीपेस्ट पोर्ट है। ये आपके एग्जाम में पूछा गया था, ssc CGL में ही पूछा गया था कि which one of the following port is the deepest port, तो आंसर करना था विशाखापट्टनम पोर्ट, ठीक है, कहां पर? आंध्र प्रदेश में, ठीक है, याद रखिएगा। कांडला पोर्ट का नाम बदल दिया गया है, क्या कर दिया गया है इसका नाम? दीनदयाल पोर्ट कर दिया गया है। कौन सा? दीनदयाल पोर्ट कर दिया गया है, ठीक है। पारादीप पोर्ट कहां पर है? ये उड़ीसा में है। कहां पर? उड़ीसा में है, ठीक है। हल्दिया पोर्ट अगर पूछा जाए हल्दिया पोर्ट कहां पर है, तो हल्दिया पोर्ट याद रखिएगा वो है पश्चिम बंगाल में। कहां पे? पश्चिम बंगाल में। सबसे बड़ा लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट कौन सा है? ठीक है, लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट अगर आपसे पूछा जाए कि वो कौन सा है, तो आपको आंसर करना है जेएलएन पोर्ट। कहां पर है? महाराष्ट्र में। सबसे ज्यादा जो बंदरगाह है वो किस राज्य में है? तो वो महाराष्ट्र में है, ठीक है। चलिए आगे बात करें अगला question, who among the following is known as the Sarod Samrat in Indian classical music? ये क्वेश्चन है आपके SSC CGL दिसंबर का, ठीक है, जो 2022 में हुए। निम्नलिखित में से किसे भारतीय शास्त्रीय संगीत जो है सरोद सम्राट के नाम से जानते हैं? पंडित रविशंकर प्रसाद, आमिर अली खान, अमजद अली खान और जो है किशन महाराज। किससे हैं, कौन है दोस्तों? यहां पे कह रहे सर सी ऑप्शन होना चाहिए, उस्ताद अमजद अली खान कह रहे हैं, बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए जितने लोग यहां पर कह रहे हैं सर सी सी सी, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, यहां करेक्ट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। आगे बात करते हैं, अच्छा दोस्तों कई बार आपसे पूछा जाता है सहनाई से रिलेटेड, ठीक है, तो सहनाई से रिलेटेड बिस्मिल्लाह खान जी बहुत फेमस हैं, तो इनका नाम ध्यान रखना है, ठीक है। और तबला से पूछा जाए तो तबला का नाम आप, सॉरी यहाँ पे तबला वादक जो है वो कौन है, तो उनका नाम याद रखिएगा जाकिर हुसैन जी। कौन है? जाकिर हुसैन जी हैं, ठीक है। फिर उसके बाद फ्लूट मतलब बांसुरी वादक जो पूछे जाएगा तो आपको क्या बोलना है, हरिप्रसाद चौरसिया जी। कौन है? हरिप्रसाद चौरसिया जी है, ठीक है। अगर आपसे शिव कुमार जी पूछे जाएंगे तो बताइए सबका आंसर क्या होना चाहिए, शिव कुमार जी जो है वो किस वाद्य यंत्र से संबंधित हैं, ठीक है। चले आगे, चलिए अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन होमवर्क है ये दोस्तों, होमवर्क नंबर वन है, कमेंट बॉक्स में बताइएगा आफ्टर the class, ठीक है। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, which of the following is a unit of kilowatt hour, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा किलोवाट जो है घंटे की जो है इकाई है? क्या वो इलेक्ट्रिक करंट की है, फोर्स की है, एनर्जी की है या फिर मोमेंटम की है? किसकी है ये?
एनर्जी एनर्जी, लेकिन कैसे पता चला कि ये एनर्जी है? तो कई बार आपसे देखिए पूछा जाता है कि एक किलो वाट आवर में कितना जूल होता है, ये कई बार पूछा जाता है। और जूल किसकी यूनिट है? जूल एनर्जी की यूनिट है। अब दोस्तों ये भी बता दीजिए कि एक किलो वाट आवर में कितना होता है। तो देखिए एक को एक रहने दो, किलो की जगह हजार लिख दो, वाट की जगह वाट रहने दो और आर को सेकंड में बदल दो तो छत्तीस सौ सेकंड हो जाएगा ना। तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, छत्तीस into ten to the power five watt second. Watt second क्या हो जाएगा, जूल हो जाएगा। और three point six into ten to the power six अगर हम इसको लिख दें तो ये कहलाएगा one kilo watt hour is equal to three point six into ten power six joule. ठीक है, चलिए आगे बढ़े। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, When is World Voice Day observed? विश्व आवाज दिवस कब मनाया जाता है? तेरह अप्रैल को, चौदह अप्रैल को, पंद्रह अप्रैल को या फिर सोलह अप्रैल को मनाया जाता है? फटाफट बताइए। यहां पे कह रहे सर तेरह अप्रैल लग रहा है, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए जितने लोग यहाँ पे तेरह कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा, करेक्ट आंसर होगा आपका सोलह अप्रैल। क्या हो जाएगा यहाँ पे? सोलह अप्रैल करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर हम बात करते हैं कि चौदह अप्रैल को क्या मनाया जाता है, तो बाबा साहेब दोस्तों अंबेडकर डे मनाते हैं क्या? जल्दी से बताइए, अंबेडकर डे मनाया जाता है क्या? तेरह अप्रैल को क्या मनाया जाता है? जलियांवाला बाग मैसेकर मनाते हैं क्या? जलियांवाला बाग मैसेकर डे, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, अगर वर्ल्ड हेल्थ डे पूछ लिया जाए, वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया जाता है, तो वर्ल्ड हेल्थ डे मनाया जाता है दोस्तों ये सात अप्रैल को। ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया जाए मलेरिया डे कब मनाया जाता है, तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइए मलेरिया दिवस जो है ये कब मनाया जाता है, सभी लोग बताएंगे मलेरिया डे। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। ठीक है, अब हाँ पच्चीस अप्रैल, पच्चीस अप्रैल, ठीक है। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके, अच्छा दोस्तों सिविल सर्विस डे कब मनाया जाता है? सिविल सर्विस डे कब मनाया जाता है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। सिविल सर्विस डे सिंपल सा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, If the supply falls but demand remains the same, then this type of inflation is known as। यदि आपूर्ति कम होती है लेकिन मांग मांग जो है वो समान रहती है, तो इस प्रकार की मुद्रास्फीति को क्या कहा जाएगा? Galloping inflation, core inflation, bottleneck या फिर हाइपर इन्फ्लेशन। हाँ जी, इक्कीस अप्रैल को मनाया जाता है सिविल सर्विस डे। बहुत ही बढ़िया, चार सौ पंद्रह लोग लाइव हैं, फटाफट से एक बार चार सौ पचास के ऊपर लेके चलते हैं। यहां पे क्या सर होना चाहिए? ठीक है, C option, C option correct answer हो जाएगा बॉटल नेक। ठीक है, याद रखिएगा बॉटल नेक इन्फ्लेशन उसको कहा जाता है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, Who is the first woman director general of National Council of Applied Economic Research of India? ठीक है, भारत के National Council of Applied Economics Research की पहली महिला महानिदेशक कौन है? शोभना भारतीय, पूनम गुप्ता, रेणु सूद कर्नद और श्यामला गोपीनाथ। कौन है?
यहाँ पे कह रहे सर सूद जी होनी चाहिए, कुछ लोग कह रहे sir A option correct answer यहाँ पे कौन हो जाएंगी दोस्तों? पूनम गुप्ता जी करेक्ट आंसर होंगी, ऑप्शन नंबर टू जो है ये याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा। Who among the following was the president of the Indian National Congress during the 1915, ठीक है, निम्नलिखित में से 1915 के अधिवेशन के दौरान भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? क्या वो सत्येंद्र नाथ, सॉरी सत्येंद्र प्रसन्ना सिन्हा, अंबिका चरण मजूमदार, भूपेंद्र नाथ बोस और मदन मोहन मालवीय? जल्दी से बताइए। यहां पर कह रहे सर एसी, अच्छा मजूमदार जी कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? जितने लोग मजूमदार कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा दोस्तों, ये याद रखिएगा, ठीक है। हाँ जी, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएंगे ऑप्शन नंबर वन, जितने लोग कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो गया सत्येंद्र प्रसन्ना सिन्हा। मजूमदार जो जी थी ये 1916 में थी, 1960 में थी, लेकिन यहाँ पे 1915 पूछा है और 1917 में जो थे वो कौन थी? एनी बेसेंट। कौन थी? एनी बेसेंट थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए ये रहा, Which of the following dances form did not originate in South India? निम्न में से किस नृत्य शैली की उत्पत्ति दक्षिण भारत में नहीं हुई थी? कथकली की, कुचिपुड़ी, सतरिया और भरतनाट्यम। जल्दी से बताइए कौन सा होगा करेक्ट आंसर। यहां पे कह सर सतरिया, सतरिया, तो करेक्ट आंसर जो है दोस्तों हो जाएगा सतरिया, ये याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि सतरिया कहां पर? असम में परफॉर्म किया जाता है ना, याद रखिएगा। असम में और कौन सा डांस परफॉर्म किया जाता है? तो बगरुम्बा भी करते हैं। कौन सा? बगरुम्बा डांस, ठीक है। बगरुम्बा के अलावा बिहू डांस भी परफॉर्म किया जाता है। कौन सा? बिहू डांस परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। सतरिया डांस दोस्तों फेमस जो एक डांसर है जसवंत सिन्हा जी, उनका नाम ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पे पूछा जा रहा है who of the following equal Bravo's record for the most wicket taken in IPL, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन से जो है दोस्तों ब्रावो के आईपीएल में सर्वाधिक विकेट लेने का रिकॉर्ड की बराबरी करता है? कि वो यजुवेंद्र चहल हैं, पीयूष चावला हैं, अमित मिश्रा हैं और रविचंद्रन अश्विन हैं। कौन है? ए ऑप्शन, ए ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएंगे यजुवेंद्र चहल हो जाएंगे। आईपीएल 2023 की बात करते हैं। आईपीएल 2023 खत्म हो चुका है। फाइनल मैच जो है कहां पर हुआ था? मोदी स्टेडियम, भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम जो है मोदी स्टेडियम है। कहां पर स्थित है? अहमदाबाद गुजरात में। एक लाख बीस हजार लोग यहां पर दोस्तों बैठ सकते हैं, सीट है, ठीक है। अगर हम बात करें विनर कौन था 2023 का, तो चेन्नई सुपर किंग। कितने विकेट से विनर बनी? तो पांच विकेट से विनर बनी, ठीक है। कौन सा जो है खिताब इनके पास आया? तो पांचवा खिताब आया, याद रखिएगा पांचवी बार ये जीते हैं, ठीक है। और रनर अप कौन थे? रनर अप थे गुजरात टाइटन, ठीक है। ऑरेंज कैप किसको दिया गया? ऑरेंज कैप दिया गया शुभमन गिल को। किसको दिया गया? शुभमन गिल को। कितने रन बनाने के लिए? 890 रन बनाने के लिए। पर्पल कैप किसे दिया गया? पर्पल कैप दिया गया मोहम्मद शमी को। मोहम्मद शमी ने कितने विकेट लिए थे? 28 विकेट लिए थे।
राइट। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Lakshya Sen and Kidambi Srikanth are associated with which one of the following sports? Lakshya Sen और किदाम्बी श्रीकांत निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित हैं? क्रिकेट, बैडमिंटन, टेनिस और फुटबॉल। किससे संबंधित हैं? जल्दी जल्दी से। और 420 लोग लगभग लाइव हैं, फटाफट से क्या करेंगे, लाइक और शेयर करते हुए भी आंसर करते हुए चलेंगे। यहाँ पे जितने लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए, बहुत ही बढ़िया। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर होगा बैडमिंटन, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, what part of the alimentary canal absorb digested food, ठीक है, आहार नाल का कौन सा जो है क्षेत्र पाचित भोजन को जो है अवशोषित करता है? स्टोमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, लीवर और लार्ज इंटेस्टाइन। जल्दी से बताइए। स्मॉल एस I S I तो एस आई और फिर सी आई भी लगा देते हैं, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है। सबसे ज्यादा फूड एब्जॉर्प्शन जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। फैट का पाचन यहीं पर होता है। इसमें एक जो है एंजाइम प्रेजेंट होता है, उसको हम लोग कहते हैं लाइपेज, ठीक है, याद रखिएगा। स्टोमक में प्रोटीन का पाचन होता है, किसका? प्रोटीन का पाचन होता है। वहां पे आपको एंजाइम मिलेगा पेप्सिन, रेनिन और ट्रिप्सिन, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर एब्जॉर्प्शन होता है, क्या होता है? वाटर एब्जॉर्प्शन जो होता है वो लार्ज इंटेस्टाइन में होता है। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, द यहाँ पे the Panchmuli lake is situated near, Panchmuli झील जो है वो डैश के पास स्थित है, कहां पर? स्टैचू ऑफ इक्वलिटी या फिर थिरुवल्लुवर स्टैचू, ध्यान बुद्ध स्टैचू या फिर स्टैचू ऑफ यूनिटी, कहां पर स्थित है ये झील? जल्दी से बताइए। और जिन्होंने लाइक नहीं किया जल्दी जल्दी से लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। तो यहाँ पे कह रहे सर होना चाहिए फोर, कुछ लोग कह रहे सर टू, तो करेक्ट आंसर होगा फोर, स्टैच्यू ऑफ यूनिटी। इसकी हाइट कितनी है स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की? एक सौ बयासी मीटर है। कौन से गांव में स्थित है? तो ये केवड़िया गांव, केवड़िया गांव कहाँ पर है? तो ये आपको ध्यान रखना है, ये आपको मिलेगा कहाँ पे? गुजरात में मिलेगा, ठीक है। अगर हम बात करें स्टैच्यू ऑफ यूनिटी किसके द्वारा डिजाइन किया गया है, तो राम सुथार जी के द्वारा किया गया था, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके लिए ये रहा, who has become the Indian to complete the prestigious Golden Globe race recently, ठीक है। हाल ही में दोस्तों प्रतिष्ठित गोल्डन ग्लोब रेस जो है उसको पूरा करने वाले कौन भारतीय बने हैं? अभिलाष टॉमी, संदीप फावदा, जगदीश वर्मा और विष्णु वर्मा। दोस्तों डेली करंट अफेयर अगर आप जुड़ते हो मंडे टू फ्राइडे सुबह छह से सात, तो आप आसानी से आंसर कर सकते हैं। टॉमी टॉमी कह रहे हैं तो करेक्ट आंसर यहाँ पे अभिलाष टॉमी जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, नॉन मेटल्स आर डैश, अधातु डैश है, क्या है? इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं, इलेक्ट्रोबॉन्ड होते हैं, इलेक्ट्रोफाइल होते हैं या फिर इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, क्या होते हैं जल्दी से बताइए। यहां पे सभी लोग बताएंगे, डी ऑप्शन कह रहे हैं, ओके, बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए यहां पे करेक्ट आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन हो जाएंगे, वो इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, ठीक है, नॉन मेटल। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, What type of pollution cause various disease related to the respiratory system? श्वसन तंत्र से संबंधित विभिन्न रोग जो है किस प्रकार के प्रदूषण के कारण होता है? Noise pollution, land pollution, air pollution और वाटर पॉल्यूशन। सिंपल सा क्वेश्चन।
एयर एयर एयर, क्योंकि दोस्तों जब आप इनहेल करोगे तो आपको जो है रेस्पिरेटरी वाली जो बीमारियां हैं वो हो जाएंगी, राइट। चलिए अगला question, which article of the Indian Constitution of, uh, Indian Constitution prohibits anyone from employing children below the age of 14 in the factories, mines etcetera. Bharat के संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है 14 वर्ष के कम उम्र से बच्चों को कारखानों और खानों आदि में नियोजित करने से रोकता है? 23, 26, 24 और 25। क्या होगा? यहाँ पे 26 कह रहे हैं, कुछ लोग 23 कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका 24 हो जाएगा, है ना। ठीक है कि दोस्तों अच्छा एक बात बताइए, यहाँ पे दो आपको थे कौन से, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, ठीक है, ये था अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, ठीक है, तो एक्सप्लॉइट नहीं होनी चाहिए लाइफ, सीधी सी बात है। इसके अंदर दो आर्टिकल आते थे, ठीक है, आर्टिकल 23 और 24 आते थे। 23 में ये कहा गया था कि ट्रैफिकिंग नहीं होनी चाहिए, ह्यूमन ट्रैफिकिंग वगैरह नहीं होनी चाहिए। 24 में ये कहा गया था, है ना, कि भाई 14 साल से कम उम्र के बच्चों को फैक्ट्री में अलाउ नहीं करना है। यही तो कहा गया था किसमें, आर्टिकल 24 में यही तो कहा गया था ना दोस्तों, है ना। 23 तो ट्रैफिकिंग से रिलेटेड है, तो आप लोग 23 क्यों कह रहे हो? और 26 तो हो ही नहीं सकता, 26 तो दोस्तों किसके अंदर आ जाएगा, ये दोस्तों रिलीजन से रिलेटेड है, है ना। 25 से लेके 25 भी नहीं हो सकता क्योंकि ये भी रिलीजन है, ये भी रिलीजन है। अब 23 और 24 सिर्फ बचते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, हाँ जी आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले फटाफट से एक बार देख घुमा के चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, फ्रिक्शन is a dash, घर्षण एक डैश है, क्या है? Non contact force, contact force, magnetic force और ग्रेविटेशनल फोर्स। जल्दी से बताइए फ्रिक्शन क्या है। यहां पे कॉन्टैक्ट फोर्स, कॉन्टैक्ट फोर्स, बिल्कुल दोस्तों कॉन्टैक्ट फोर्स है, ठीक है। यहां पे याद रखिएगा क्योंकि देखिए जब भी आप हाँ, पाम्स को अपने घिसो ऐसे करके तो आपको गर्म महसूस हो रहा है, क्यों? क्योंकि आप यहां पर क्या कर रहे हो, यहां पर फोर्स लगा रहे हो और उस फोर्स के अपोजिट में एक फ्रिक्शन लग रही है जिसकी वजह से ये हीट प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। चलिए तो करेक्ट आंसर हो जाएगा कॉन्टैक्ट फोर्स। अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। ओ हो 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 दोस्तों यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने मिक्स क्वेश्चन किए हैं फॉर ssc cgl और ये डेली क्लास होती है, यहाँ पर मंडे टू फ्राइडे होती है। कब होती है? मंडे टू ये फ्राइडे क्लास होती है। आप मेरे साथ जुड़ सकते हो दोपहर को 2 से 3 बजे, जहां पर हम लोग डेली मिलते हैं, ठीक है। और टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, वहां पर आपको पीडीएफ मिल जाती है at the rate Gaurav sir testbook, ठीक है, सर्च करना है और जुड़ जाना है। वहां पर यूट्यूब सेशन के अपडेट, डिस्कशंस, क्विजेज होते हैं, क्विज में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, क्यूआर को स्कैन करके जुड़ सकते हो या डायरेक्टली आप सर्च कर सकते हो गौरव मौर्य सर testbook भी सर्च करके आप लोग आसानी से जुड़ सकते हो। मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर देता हूं, ठीक है। ये रहा लिंक आप लोगों के लिए लाइव चैट पर, जिससे आप लोग क्या कर सकते हैं, आसानी से जुड़ सकते हैं और पीडीएफ कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। और देखिए दोस्तों, यहाँ पर अभी हम लोग देख लेते हैं कि आपको कहाँ पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो प्लेलिस्ट आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी। कैसे मिलेगी, आपको सिर्फ क्या करना है, यूट्यूब पे चले जाना है। यूट्यूब पे जाने के बाद super coaching SSC and railway by testbook channel पे चले जाएंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं। उस पे जाने के बाद आपको क्या करना है, स्क्रॉल डाउन करना है, ठीक है। डेली करंट अफेयर होती है, अगर आप डेली करंट अफेयर पे नहीं जुड़ रहे हो तो जरूर जुड़िए। मंडे टू फ्राइडे सुबह छह से सात बजे वहां पर आपको सारी क्लासेस मिलेंगी, ठीक है। सीजीएल की क्लास के लिए प्लेलिस्ट अलग से बनी है, SSC CGL 2023, इसमें आप लोग जुड़ सकते हो, ठीक है। अगर आप कोर्स अवेल करना चाहते हैं तो कोर्स के लिए आप लोग को क्या करना पड़ेगा, जो लाइव क्लास चल रही है इसी पे चलेंगे, सिंपली जाएंगे और नीचे जाने के बाद सबसे पहले तो लाइक और शेयर कर देंगे। क्या कर देंगे, लाइक और शेयर कर देंगे। फिर उसके बाद जैसे ही आप डिस्क्रिप्शन ओपन करोगे आपके सामने यहाँ पर एक लिंक मिलेगी SSC सुपर कोचिंग, इसको क्लिक करिए, आपके सामने एक न्यू पेज ओपन होगा जहां पर आपको सारी डिटेल मिलती है, ठीक है। प्राइसिंग पे चले जाइए, प्राइसिंग पे जाते ही आप जो भी प्लान लेना चाहते हैं वहां पे प्लान सिलेक्ट करके apply coupon code, apply coupon code Gaurav M G A U R A V M, जैसे ही अप्लाई करेंगे तो यहां पर मिल जाएगा डिस्काउंट, ठीक है। चलिए तो इस सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, फटाफट से बेल आइकन बटन को दबा लीजिए जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लास आपकी छूट ना पाए। मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ, तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा आप अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहेगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।